हलो दोस्तो स्वागत है आपका pro talk YouTube channel में मैं प्रकास चुर चुका हूँ आपके साथ e-commerce related एक और नए वीडियो के साथ दोस्तो जब भी कोई news seller Amazon या Flipkart में अपने products की selling स्टार्ट करना चाहता है online selling के field में आना चाहता है तो उसके सामने सबसे पहले GST का टॉपिक आ जाता है क्योंकि दोस्तो जब आप online selling करने आओगे तो आपसे first of all GST मांगा जाएगा तभी आप Amazon Flipkart जैसी e-commerce marketplace में अपने product को sale कर सकते हो अब अधिकतर sellers जो होते हैं वो यहां पर आके स्टक हो जाते हैं क्योंकि GST उनके लिए new होता है GST से related उनके बहुत से doubt होते हैं बहुत से question होते हैं जो वो solve करना चाहते हैं बट वहां आके स्टक हो जाते हैं दोस्तों आपके लिए GST से related मैंने पूरी एक playlist बना दी है जिसमें मैंने आपको GST से related वीडियो सारे महां पर मिल जाएंगे और मैं समय समय पर जितने भी GST से कमेंट कियें बहुत से उसमें व्यूवी गयें और बहुत से उसमें मुझे डाउट देखने को मिल रहे थे कि यूजर्स के बहुत से डाउट है दोस्तों आज का जो वीडियो है इसमें मैं आपके साथ GST अप्लाई करने का सही process क्या है यह discuss करने वाला हूं step by step आपको process बताऊंगा साथी आपने अगर वह दोनों वीडियो नहीं देखा है जिसमें मैंने आपको बताया कि आपको GST कैसे apply करना है और मैंने अपना experience आपके साथ share किया था तो उस वीडियो का link आपको description मिल जाएगा आप उसे देख सकते हो साथी playlist का फे link मिल जाएगा दोस्तों आज जैसा कि मैंने आपको बताया आज का जो वीडियो है इसमें मैं आपको पूरा सही process बताऊंगा step by step क्या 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 आपको करना है यह manually आपको बताऊंग document को रे करके document अगर नहीं है तो क्या करें साथी rent agreement के कुछ question है साथी और भी बहुत से question है जो मैं इस वीडियो में pick up करूंगा और वह आपके साथ share करूंगा आपको भी उससे जरूर help होगी क्योंकि बहुत से जनका यह doubt था तो चली दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं और यह वीडियो उन तक जरूर पहुंचाएं जिनको जीएश्टी से related help हो सकती है तो चली दोस्तों आज का वीडियो सुरू करते हैं दोस्तों फर्स्ट अफॉल मैं आपके साथ जीएश्टी apply करने का सही process क्या है यह बताने वाला हूं उसके बाद question की वारी आएगी उ दोस्तों जब भी आप जीएश्टी apply करते हो तो उसका step by step process है उसे आपको complete करना होगा आपको जीएश्टी apply करने से पहले जिसके भी नाम पे आपको जीएश्टी apply करना है या जिसके नाम पे भी आप जीएश्टी ले रहो हो उनका pain card होना मस्ट है तो आपको first step जो है वो ह उस person का pain card जिसके नाम पे आपको apply करना है अब जब आप pain card ले ले लेते हो तो second बारी आती है कि आपको उनके नाम पे कुछ document चाहिए होंगे जो आपको वहां पर जब आप apply करोगे जिस्ट के तो वह proof आपको देने होंगे अब यह document कौन-कौन से हैं यह आप जान लीजी फर् के नाम पे apply कर रहे हो उनके अधार card में mobile number add होना चाहिए क्योंकि दोस्तों जब आप apply कर दोगे उसके बार आपको OTP से verify करना होगा अपना अधार तभी आपका जो application है वो आगे process होता है और आपको ARN number generate होता है तो first हो आपके पास pain card होना चाहिए फिर आपके पास अधार card होना चाहिए जो मोबाइल से link होना चाहिए उस अधार card मोबाइल नंबर अगर नहीं link है तो आप प्रग्या क्रेंद या जहां भी अधार का update होता है आपके near में वहाँ पर जाके आप अधार में अपना OTP add कर वा लीजिए उसके बाद फ्रेंट बारी आती है electric bill की अब यह swap है तो आप अपने swap जब लिया होगा तो आप जाहिए रेंट agreement आपने बनवाया होगा तो आप उस rent agreement को यूज कर सकते हो अब बहुत से swap ऐसे होते हैं जो rent agreement नहीं बनवाते हैं तो आपको अगर rent receive मिलता है friends तो उसमें उसे भी आप यूज कर सकते हो जो मैंने जब apply किया थ दिखाया था कि क्या क्या यूज कर सकते हो अब यह भी आपके पास नहीं है तो आप जो lease agreement होता है आप वह बनवा सकते हो अगर आपके parents के नाम पर electricity bill नहीं है तो आप क्या कीजे आप lease bill lease document बना लीजे कि आपका जो यह जो जिस person के भी नाम पर home है electric bill है उनसे आप lease agreement बनवा लीजे कि आपको वह अलाव कर रहे हैं कि आप यहां पर business work कर सकते हैं वह भी काम आ जाता है तो यह होगी electric bill इसके लाबा क्या कि आप यूज कर सकते हैं मैंने आपको बता दिया इसके बाद आपका photo फिर आपका bank account bank account दोस्तों देखिए जब आप apply करोगे उस समय काम नहीं आने वाला है वह काम आएगा जब आपको आज आज आएगा उसके बाद आपको वहाँ पर एड करना होगा तो वह बात का है ठीक है फिर photo और sign इतने document आपको चाहिए जो document मैंने आपको बता एक बार फिर बता देता हूं pain card अधार card जैसे mobile number एड होना चाहिए electric bill या इसके ल इसमें फी कितना लगने वाले फ्रेंड्स फी आपका एक रुपए भी नहीं लगेगा आप जिनसे apply करोगे वह service charge के नाम पर आपसे जो लेना चाहते वह ले सकते वह उनके पर depend करता है बड़ जीस टी पर पोटल पर जाके अगर आप apply कर तो बिल्कुल ही free है एक रुपए यही फी जीसटी का नहीं लगता है ठीक है फी कब लगेगा जब आप इसे करोगे फी वह से मैं नहीं पोलुँँगा उस से मैं बलूँगा जीसटी फी बोलना गलत रहेगा तो जब आपकी सेल होगी तो ही आपको जीसटी करना यह भी मैंने clear कर दिया अब पहले मैं process बतात second step process में आपको gst.gov.in के website पर जाना है वहां पर आपको new registration कैसे करते हैं यह आपको वीडियो मिल जाएगा आई बटन पर आ रहा होगा वीडियो इस वीडियो के बाद उससे देख लिए साथ ही मैंने description में भी लिंक दे दिया है तो उसके बाद आपको gst के website पर जाके पर अप्लाइ करना है दूसरा step हमने clear कर लिया अप्लाइ करने का अब apply कैसी करना उसको वीडियो आप देख मैंने आपो दे दिया है अब second step हमने प्रोसेस कर लिया थषूर इस अब कर लिए ने दोश्टें पर फर्सट व अरे दियर नंबर जनरेट करना होता है और से अप्लाय करना, आप video देख लिजएगा उसमें आपको link mail में मिलेगा ठीक है उस mail में link मिल जाएगा आपको message में भी आजाएगा आप उस link पे click करना है script आपको आधार के website पे चल जाओगा वहाँ पे आपको अधार नंबर देना है जो आपने जी एस्टी अप्लाइ करते वक्त दिया था और उसमें एक OTP आएगा आपको मुगाल नंबर पर जो अधार से एड होगा और उस सब्सक्राइब करना है तो आपको सिंप्ली मेल आ जाएगा अब मेल आने से पहले हो सकता है करिफाई करने से पहले मैक्सिमम केस में होता है कुछ में नहीं भी होता है कि आपको कॉल भी आ साकता है आपने जो नंबर महा पर दिया है तो maik वेट आप करें जैसे ही 10 दे के अंदर जैसे ही आपको जाता है तो आपको मेल मिल जाएगा और उस मेल में आपका जो जीएश्टी नंबर है वह भी रहेगा साथ ही आपको जीएश्टी के वेबसाइट में लॉगिन करने का लॉगिन आईडी और पासवर्ड वह भी अटैच करता है दोस्तों अब जीएश्टी जो सर्टिफिकेट है जैसे ही आप वेबसाइट पर लॉगिन करोगे वहां पर आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा आप वहां से डाउन्नूड कर सकते हो घर में कुरियर बगर से कुछ भी हमें नहीं मिलता है तो चार इस्टेप आपने आपको कॉल भी आएगा और वेरिफाई हो जाएगा तो चार इस्टेप सिंपली है जिसे आप अधार ले सकते हो सौरी जीएश्टी नंबर ले सकते हो अब बारी आती है उन कोस्टिन की जो बहुत से लोगों का डिमांड था बहुत से कॉमन कोस्टिन है उसे मैं पिक करता ह उनके नाम पे नहीं है तो वो क्या कर सकते हैं यह बहुत से कॉमन कोस्टिन है बहुत जनका कोस्टिन था तो देखिए अगर आपके नाम पे जीश्टी बिल जीश्टी आपको अगर आपके नाम पे लेना है और आपके नाम पे एलेक्ट्रिक बिल नहीं है तो आप क्या कर स क्यों कर सकते हो इसके नंमर्न के बनेश्गा तो आपके पास अगरेंट वी यूजट करसकते हो Swap कर सकते हो या अगरेंट जे लिए को अगर मेर पड़ेक्ट बोलब टी आतर हमारी सेल नहीं होता है तो आपको Nile GST फिल करना है वो बिलकुली फ्री होता है उसका वीडियो भी मैंने बद बनाया है आपको link description है मिल जाएगा तो आप GST नमबर ले लेते हो आपका 1 उपर भी sale नहीं होता है तो आपको 1 उपर भी GST के लिए pay नहीं करना पड़ता है लेना बिलकुल ही फ्री होता है इसके बाद इसकी कोई ऊसली हुती है जो होता है जब भी आपका सेल होता है जिस मंत में लिख चिक होती है दिए फिर अथा डो है उसके साफसे आपको जैस्ट पत्रसंट आ ही एसका वीडियो जल्द आने वाला dobrze करते हुए हर मंत आपको जीस्टी रिटन फिल करना पड़ता है इसको फिक्स नहीं है कि जिस्टी नंबर लेने के बाद अपको कोई फिक्स चार्ज दे देना है अब आपका जितना जादा सेल जाएगा उतना जादा ब्यद्धट पे करना पड़ेगा। जितना कम सेल अकॉद जेस्टी कोई monthly चार्ज नहीं है ना कोई एनुवल चार्ज है सिर्फ GST आपको तब पे करना होता है जब आपकी कोई सेल होती है जो आप Amazon Flipkart के website पर जब सेल करते हो तो आपको GST पे करना पड़ता है अब यह से ही अपने business को operate करता हूं तो मैंने भी GST नमबर अपने घर के address पर लिया है कोई ज़रूर ही नहीं है कि आपका swap हो तब आपको GST नमबर मिलेगा दोस्तो नेक्स कोसें जो था कि आखिर हम GST नमबर लेने के लिए जो अकाउंट नमबर है वो करेंट यूज कर सकते हैं या सेविंग यूज कर सकते हैं तो दोस्तो आप दोनों में कोई भी यूज कर सकते हो आप जब वहाँ पर अकाउंट अपडेट करोगे तो वहाँ पर आपको आपसन आ जाता है कि सेविंग अकाउंट चूज करना है या करेंट अकाउंट चूज करना है तो आप दोनों में कोई भी यूज कर सकते हैं दोस्तो यह मैंने कुछ top comment जो थे common comment जो थे जो जिन लोगों ने post किये थे उसे मैंने pick up किया अगर आपको लगता है कि आपका कोई question है GSC से related जो मैंने इस वीडियो में pick up नहीं किया आपने comment किया था तो आप आपका अगर कोई और भी question है GSC से related तो इसी वीडियो के नीचे आप मुझे comment करें मैं इसका part 2 लेके आऊंगा ज्यादा से ज्यादा अगर 50 comment 60 comment आते हैं question की list आ जाती है तो मैं उन सारे question को analyze करके next part इसका जुरूर लाऊंगा तो अगर आपका कोई डाउट है जो रह गया हो तो comment कीजिए मैं next वीडियो का part 2 लेके आऊंगा ज्यादा से related तो आज का वीडियो अगर आपको नोले विजे लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा साथी चैनल पर नई हो तो